bollywood actor Rahul Roy को उनकी सुपरहिट म्यूजिकल फिल्म आशिकी के लिए जाना जाता है। नब्बे के दशक की इस रोमांटिक लव स्टोरी ने राहुल को रातों रात सुपरस्टार बना दिया था। एक्ट्रेस अनु अग्रवाल की मासूमियत और उनके साथ राहुल की केमिस्ट्री ने हर किसी के दिल को ऐसे छुआ कि यह फिल्म आज भी हिंदी सिनेमा की बेस्ट लव स्टोरीज वाली फिल्मों में गिनी जाती है। बत्तीस साल पहले साल 1990 में रिलीज हुई फिल्म आशिकी में राहुल रॉय को नेम फेम दिलाने के साथ ही उन्हें हर किसी के दिल की धड़कन भी बना दिया। अनु और राहुल की कहानी हर किसी के जहन पर छाई थी। हालांकि एक्टर की रियल लाइफ उनकी रियल लाइफ से काफी अलग है। दरअसल कई रिश्तों में रहने के बाद उन्हें हर बार दिल टूटने के दर्द से गुजरना पड़ा। उन्होंने शादी भी की, लेकिन वो भी सफल नहीं हो सकी। चलिए राहुल रॉय की दुखद लव स्टोरी पर नजर डालते हैं। पूजा भट्ट के साथ राहुल का रिश्ता नब्बे के दशक में राहुल रॉय का जलवा इस कदर था कि हर कोई उनसे इम्प्रेस था। महेश भट्ट की बेटी पूजा भट्ट भी उन्हीं में से एक थी, जिनका नाम राहुल के साथ जोड़ा गया। दोनों ने जानम जुनून और फिर तेरी कहानी याद आई जैसी फिल्मों में साथ में काम किया, जिन्होंने उन्हें करीब लाने का काम किया। दोनों शूटिंग के बाद भी काफी वक्त साथ में बिताते थे। हालांकि करियर और बिजी वर्क शेड्यूल के चलते दोनों अलग हो गए और आज तक दोनों एक दूसरे को अच्छा दोस्त बताते हैं। मनीषा कोइराला के साथ राहुल का first serious relationship. Pooja Bhatt के बाद राहुल का नाम एक्ट्रेस मनीषा कोइराला के साथ जोड़ा गया। दोनों की मुलाकात साल उन्नीस सौ छियानवे में उनकी फिल्म ये मझधार के सेट पर हुई थी और जल्दी ही दोनों ने डेटिंग करना भी शुरू कर दिया। उनके रिश्ते की अफवाहें हर अखबार की सुर्खियां बटोर रही थी। हालांकि दोनों का रिश्ता तब खत्म हो गया जब कथित तौर पर एक्टर ने मनीषा के बजाय अपने करियर को ज्यादा अहम माना और इस तरह दोनों का रिश्ता खत्म हो गया। सुमन रंगनाथन के साथ राहुल रॉय का रोमांटिक रिश्ता। दो ब्रेकअप के बाद राहुल की जिंदगी में एक बार फिर से प्यार की एंट्री हुई। दरअसल राहुल को तीसरी बार south Indian actress Suman Ranganathan से प्यार हो गया, जिन्होंने साल उन्नीस सौ छियानवे में विक्रम भट्ट की ब्लॉकबस्टर फिल्म फरेब से bollywood में अपने अभिनय की शुरुआत की थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दोनों की मुलाकात एक कॉमन फ्रेंड के जरिए हुई थी। कहा तो ये भी जाता है कि दोनों ने साथ में रहना भी शुरू कर दिया था। हालांकि जब सुमन को साउथ फिल्म इंडस्ट्री से फिल्मों के ऑफर आने लगे तो वो साउथ इंडिया में ही रहने लगी। ऐसे में लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप को बनाए रखना दोनों के लिए मुश्किल हो गया और नतीजा ये हुआ कि तीन साल बाद राहुल का ये रिश्ता भी खत्म हो गया।
राहुल रॉय की राजलक्ष्मी खानविलकर के साथ शादी। कई बार दिल टूटने के बाद राहुल की लाइफ में एंट्री हुई पूर्व भारतीय मॉडल राजलक्ष्मी खानविलकर की, जिनसे उन्होंने साल 2000 में शादी रचाई। राजलक्ष्मी की ये दूसरी शादी थी। पहले उन्होंने लोकप्रिय अभिनेता समीर सोनी संग सात फेरे लिए थे। हालांकि समीर और राजलक्ष्मी शादी के छह महीने के भीतर ही अलग हो गए थे। राहुल और राजलक्ष्मी की बात करें तो इस कपल ने दो साल तक डेटिंग के बाद शादी की। हालांकि चौदह साल बाद राहुल और राजलक्ष्मी भी अलग हो गए। खबरों की माने तो राजलक्ष्मी विदेश में सेटल होना चाहती थी, जो उनके रिश्ते को खत्म करने का एक कारण भी बना। राहुल ने अपने तलाक पर कहा था कि हमने आपसी सहमति से तलाक के लिए अर्जी दी है। राजलक्ष्मी हमेशा मेरे जीवन का अभिन्न हिस्सा रहेंगी। वो समान भावना साझा करती हैं। उनका परिवार अभी भी मेरा परिवार है। मैं हमेशा उनके लिए रहूंगा। साधना सिंह और राहुल का रिश्ता। राजलक्ष्मी खानविलकर से तलाक के दो साल बाद राहुल रॉय 2016 में सुपर मॉडल साधना सिंह से मिले। जल्दी ही दोनों ने डेटिंग शुरू कर दी। अपने रिश्ते पर बात करते हुए उन्होंने डीएनए को बताया था कि जब मैं साधना से मिला तो मुझे लगा कि ये बिल्कुल सही है। एक तेजस्वी महिला होने के साथ साथ वो जिस तरह की इंसान है, मुझे उससे प्यार है। मेरे जीवन में इस पड़ाव पर मुझे दिखावे से परे कुछ चाहिए। साधना बिल्कुल वैसी है जैसी मैं ढूंढ रहा हूँ। हालांकि कुछ समय बाद राहुल और साधना भी अलग हो गए। चार बार दिल टूटने और एक असफल शादी के दर्द से गुजरने के बाद भी राहुल अकेले हैं। राहुल जिन्होंने दुनिया को एक बेस्ट लव स्टोरी दी है, उनकी अपनी लव स्टोरी अब तक अधूरी है। खैर, हम आशा करते हैं कि राहुल को उनकी लाइफ में सही पार्टनर मिल जाए, जिसकी आशा वो करते हैं। तो दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye.